Hey guys welcome back to super fast English academy दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको इस इंग्लिश का एक स्पेशल टेस्ट लेके आया हूँ और इस वीडियो के अंदर आपको 20 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे और उसमें से आपको सिर्फ 15 नंबर आपको लेके आना है। यदि आप 15 नहीं ला पा रहे हैं तो मतलब आपका इंग्लिश के अंदर जो सेक्शन है इंग्लिश का वो कमज़ोर है। तो ट्राई करिएगा कि आप पंद्रह जो है लेकर के आएँ और बाकी मैं अपने पेपर को इसे स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो देखिएगा, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है यहाँ पर 29 और 29 में क्या करना है आपको, इसमें से एक एरर बताना है कि कहाँ पर किस पार्ट में एरर है और वो क्यों है। इस सब का जवाब आपको आना चाहिए। देखिए, इसे आप पढ़ेंगे कि I am having three children, इसे पढ़ कर के समझ में आ रहा होगा वो ये बोल रहा है कि मेरे पास तीन बच्चे रहे हैं, ऐसा बोल रहा है। तो ये तो गलत है ना। इसका मतलब जो है कहने का वो ये है कि मेरे पास तीन बच्चे हैं। जब मेरे पास तीन बच्चे हैं तो पास के लिए हम कभी भी एम हैविंग या इज़ हैविंग नहीं लगाते, ओनली हैज़ हैव लगा देते हैं और उसके बाद जो भी आपके पास होता है उसे लिख देते हैं। तो इसलिए जो पार्ट में एरर है वो एम हैविंग वाले में है। तो एम हैविंग की जगह पर आई के अकॉर्डिंग हैव लगाएंगे। अगर आई नहीं होता, ही सी इट होता तो आप हैज़ लगाएंगे। Is that clear? तो यहाँ पर खाली हैव आना चाहिए, क्योंकि देखिएगा पोजेशन दिखाने के अंदर कभी भी कंटिन्यूस फॉर्म का इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ हैज़ हैव दिखाते हैं। चलिएगा आगे बढ़ जाएगा। अब ये आपने किया होगा, उम्मीद है सही किया होगा। इसके बाद देखिएगा all mangoes in the in the basket are over ripe. अब यहाँ पर समझिएगा इसमें क्या गलती है। पहले आप ये देखो, ऑल मैंगोज ये प्लूरल है तो यहाँ पर प्लूरल वर्ब आ रही है और ये किस में रखे हुए हैं, बास्केट में रखे हुए हैं। चलो यहाँ पर तो इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन एक ग्रामर का ये रूल होता है और वो ग्रामर का रूल क्या कहता है वो यहाँ पर है। देखिएगा, ऑल के बाद कभी भी अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन होता है तो ऑल के बाद दा का इस्तेमाल किया जाता है, ये आप सभी को पता होगा। तो इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर जो ऑल है तो ऑल के बाद में आपको दा का यूज़ करना होता है, क्योंकि उसके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन आ रहा है। मैंगोज, इज़ दैट क्लियर? वो भी ओवर राइप हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझना होगा कि ऑल के बाद यहाँ पर दा यूज़ होता है, ठीक है। ऑल द बॉयज़ होता है ना, ऐसे ही ऑल द मैंगोज होता है। चलेगा, ये आपने सही किया होगा तो आप दो नंबर ऐड कर लीजिएगा। आज आपका पेपर मैं बता दूंगा आप कितना score कर पाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि why they did not turn up to the workshop. अब देखिएगा, इसे आप पढ़ करके और ये भी आप ना कर पाना मतलब समझिएगा कि इंग्लिश के अंदर बहुत आप जो है वीक हैं। यहाँ पर देखिए डब्ल्यू एच दे रखा है और लास्ट में भी क्वेश्चन मार्क है, यानी कि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है और इंटेरोगेटिव होने पर डब्ल्यू एच के बाद में आता है हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर नॉट आता है, यदि वो डब्ल्यू एच प्लस नेगेटिव होता है तो। दोबारा बोलो, डब्ल्यू एच के बाद में हेल्पिंग वर्ब आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर नेगेटिव आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा इस डब्ल्यू एच वाई के बाद में डायरेक्टली सब्जेक्ट आ रहा है जो कि गलत है। इस सब्जेक्ट से पहले वर्ब आता है और सब्जेक्ट के बाद में हेल्पिंग वो मेन वर्ब आता है। तो मैं इसलिए इस वाले पार्ट में गलती करूँगा और इसे मैं सही करूँगा। तो वाई के बाद ये जो डिड लिखा है ना भाई, इसे आप यहाँ पर लिख दीजिएगा, तो इसलिए ये वाला पूरा सेक्शन हो जाएगा वो बिल्कुल एकदम सही हो जाएगा। तो इसलिए वाई के साथ में यहाँ पर आप डिड लगाइए। तो इसलिए मैं कह सकता हूँ कि यहाँ पर, यहाँ पर वाई के साथ में डिड आएगा। तो ये वाला तो आपको पूरा समझ में आ गया होगा इस, इसमें गलती कहाँ पर है। चलेगा, अब आगे बढ़ जाते हैं। अब देखिए आगे बढ़ जाते हैं और आगे है कि we are leaving for Kerala today. देखिएगा आपने जब भी कभी प्रेजेंट कंटिन्यूस पढ़ा होगा और जब आप तत्काल में आप जा रहे होते हैं कहीं पर तो आप is R M plus I N G का इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट। ये आपने पढ़ा है, मैंने भी पढ़ा है। तो इसलिए हम ये कहें कि इसका मतलब है कि आज हम केरला जा रहे हैं। लीव का मतलब होता है कि हम प्रस्थान करना वहाँ के लिए, छोड़ना। तो इसलिए कह सकते हैं we are leaving for Kerala today, we are leaving for Agra today, तो ऐसा हम कह सकते हैं। तो इस वाले सेंटेंस के अंदर नो एरर है, कोई भी गलती नहीं है। आगे दिए thirty three, we have to return back immediately, हमको इमीडिएटली जो है वो वापस लौटना पड़ता है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप समझिएगा कि ये जो रिटर्न लिखा हुआ है और इसके बाद में बैक लिखा हुआ है, ये कभी रिटर्न बैक एक साथ नहीं चलते हैं। ऐसा क्यों? देखिए रिटर्न का मतलब होता है कम बैक। क्या होता है रिटर्न का मतलब? होता है कम बैक। जब इसका मतलब ही कम बैक हो जाएगा, इसमें ही बैक छुपा हुआ है, तो आप एक्स्ट्रा दो बार बैक बैक नहीं लिख सकते। तो इसलिए ये वाला जो बैक है वो हटा देना चाहिए। रिटर्न के बाद कभी भी बैक का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। Is that clear? तो यहाँ पर जो बैक है वो हट जाएगा। आगे देखिएगा, Hari lost a hundred rupees note yesterday, यानी कि वो ये कह रहा है कि कल भाई हरी ने सौ रुपये का एक नोट था वो उसने जो है खो दिया है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप समझिएगा, ये आपने रुपी नोट वाला खूब पढ़ा होगा। यहाँ पर देखो हंड्रेड ये एडजेक्टिव है। अब एडजेक्टिव से पहले देखिएगा ये आ रहा है ए, मतलब जो होगा कि इस हंड्रेड के बाद में ये जो नाउन दे रखा है ना वो क्या होगा बताओ जल्दी से, वो एकदम एकदम जो है सिंगुलर होगा। तो ए के अकॉर्डिंग रुपीज़ नहीं, यहाँ पर रुपी आना चाहिए। तो ए हंड्रेड रुपी नोट होता है। अगर यहाँ पर मैं ये कर देता, अगर यहाँ पर टू होता, याद रखना पहले वाले पर डिपेंड करती है आगे वाली एरर, यहाँ होता two hundred rupees, two hundred rupee notes. तो एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा, चाहे यहाँ पर ए आ जाए, चाहे टू आ जाए, चाहे थ्री, कुछ भी आए, हंड्रेड रुपी जो है ना वो हमेशा सिंगुलर में ही चलता है। तो इसलिए बाकी अगर यहाँ टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, तो यहाँ पर नोट जो है वो नोट्स में कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन हंड्रेड रुपी कभी भी नहीं चेंज होगा क्योंकि ये एक एडजेक्टिव होता है, इसलिए हम इसे सिंगुलर या प्लूरल नहीं कर सकते हैं। Is that clear? तो बी वाले पार्ट में एरर हो जाएगा। चलेगा, अब आगे और भी अच्छे क्वेश्चन। अब देखिएगा फिल इन द ब्लैंक्स हैं और इनको आप अच्छे से पढ़िएगा, कोई भी गलती मत करिएगा, आप आराम से वीडियो को रोक करके आगे बढ़िएगा क्योंकि आपको बीस में से बीस लेके आना है आज। आपको पैसेज मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किया।
अब देखिएगा यहाँ पर लिखा है they live the fifth floor, यानी वो ये कह रहा है कि वो पाँचवें फ्लोर पर रहते हैं। तो किसी चीज़ के ऊपर है ना, फ्लोर के ऊपर फ्लोर मतलब ऑन आएगा, तो यहाँ पर वो पाँचवें फ्लोर पर रहते हैं, तो इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर ऑन आ जाएगा। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, live on the fifth floor, right. आगे बढ़ जाएगा, ये लिख रहा है अमेरिका वॉज बाय कोलंबस, यानी वो ये कह रहा है इनडायरेक्टली कि अमेरिका की खोज कोलंबस के द्वारा किया गया था। अब एक, एक बात समझिएगा कि अब ये इसमें कंफ्यूजन होता ना, ये वाला राइट है, इन्वेंट नहीं आएगा। इन्वेंट का मतलब होता है आविष्कार करना। भाई अमेरिका की कोई आविष्कार थोड़ी किया गया, उसे तो खोजा गया था कि कौन से आइलैंड कहाँ पर ये मिलेगा, किस द्वीप पर मिलेगा, कहाँ पर मिलेगा, तो ये खोजा गया था, राइट। तो इसलिए मैं डिस्कवर्ड कह सकता हूँ। अब आप पूछेंगे सर जी फाउंड क्यों नहीं आ सकता? देखो वॉज वाला ये पैसिव है, थर्ड फॉर्म आएगा, तो इसलिए माफ़ी चाहूँगा फाउंड तो आ ही नहीं सकता, थर्ड फॉर्म वाली भी कोई बात नहीं है, यहाँ पर जो डिस्कवर्ड वाली बात है। आगे बात देखिए, वो फाइंड का फाउंड चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वहाँ पर आ नहीं सकता क्योंकि खोज के बारे में बात की गई, कोई, कोई प्राप्त थोड़ी किया गया है। Will you please me a book, वो ये कह रहा है कि क्या आप मुझे कृपया, क्या आप मुझे एक किताब जो है उधार देंगे। तो देखिए जब भी कभी उधार लेने की बात की जा रही है तो यहाँ पर उस जगह पर इस्तेमाल किया जाता है लैंड का। तो लैंड का मतलब होता है उधार देना, क्या आप मुझे एक किताब उधार देंगे, राइट। तो लैंड का मतलब होता है उधार देना, ये एकदम सही है, यहाँ पर कोई भी गलती नहीं होगा। आगे देखिएगा, my cousin shall arrive Sunday. अब देखिएगा एक चीज़ आप समझिएगा, यहाँ पर कभी भी अगर कोई दिन का नाम आ जाए तो दिन के नाम से पहले हमेशा आपको क्या लगाना है बताओ जल्द से, ऑन लगा देना है। तो इसलिए यहाँ पर ऑन आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ऑन आ जाएगा। देखिए एक और देखो, कजिन सिस्टर विस्टर इस तरह का जोड़े ना, तो इसलिए याद रखना कि संडे से पहले दिन के नेम से पहले ऑन का इस्तेमाल किया जाता है। अब आगे बढ़ जाएगा, the boys went inside room, ये मैं आपके लिए स्पेशल छोड़ देता हूँ क्योंकि टोटल, टोटल क्वेश्चंस थे बाईस, मैंने इसमें बीस रखे हैं, तो इसलिए मैं इसको नहीं बता रहा, अगर आप गलत भी करेंगे तो भी इसका नंबर काउंट नहीं करना है। तो याद रखें इनसाइड द रूम होता है, तो इसलिए बी वाला सही है, ठीक है, इसका आपको नंबर काउंट नहीं करना अगर सही भी हो जाता है तो। अब देखिएगा यहाँ पर सिनोनिम आपको बताना है, ठीक है, सिनोनिम मतलब सेम मीनिंग वाले इसमें बताना है। उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चंस जो हैं वो याद हो जाएंगे। अब देखिएगा ये लिखा है फोर्टी, और फोर्टी को आप कैसे देखेंगे वो आप देखिएगा। यहाँ पर लिख रहा है डिलीजेंट, इसे पढ़ेंगे तो ऐसा लग रहा है दिल्ली दिल्ली, और दिल्ली में जो लोग होते हैं वो सच में कैसे होते हैं बताओ, हार्ड वर्किंग होते हैं, मेहनती होते हैं। तो दिल्ली जो डिलीजेंट है इसका मतलब होता है परिश्रमी और मेहनत। देखिएगा एक और इसमें स्पेलिंग है, बड़ी प्यारी स्पेलिंग है, वो है एजीडीएस। तो एजीडीएस का भी मतलब वही होता है मेहनती, लेकिन डिलीजेंट आ जाए तो आपको हार्ड वर्किंग ही लगाना है, मैक्सिमम पेपर में इसी को माना गया है, तो इसीलिए आप ठीक है। तो डिलीजेंट का मतलब क्या हो जाएगा बताओ, हार्ड वर्किंग हो जाएगा। अच्छा, रेडी, रेजिड, रेडिशियस, रेडिक्यूस, रेडिक्यूलस का मतलब क्या होता है, वही हंसी मजाक से संबंधित है, रेडिक्यूलस करना व्यंग्यात्मक हो जाएगा। और डिज़ायर मतलब डिजेरियस मतलब वो इच्छुक हो जाएगा। आगे बढ़ जाते हैं ब्लंडर, कहते हैं ना ये तो भाई मेरे से, ये तो ब्लंडर हो गया। ब्लंडर का मतलब होता है मिस्टेक होना। क्या होता है ब्लंडर का मतलब? मिस्टेक होना। तो मिस्टेक मतलब गलती, डेंजर का मतलब खतरा, वरी का मतलब चिंता और ब्लेमिश मतलब ब्लेम लगा देना, मतलब एक तरह से कलंक लगा देना या धब्बा लगा देना। आगे देखो कोर्स, ये मैं नहीं बता रहा हूँ, बाकी इसका नंबर न, आपको नहीं जोड़ना है, ठीक है। ये मैंने नंबर जोड़ने की नहीं बोला आपको, चाहे ये सही हो या फिर गलत। देखो कोर्स का मतलब होता है भद्दा, एकदम घटिया स्तर का, तो उसे बोलते हैं रफ। बाकी देखो स्मूथ का मतलब चिकना, रिफाइन कर देना किसी चीज़ को, दोबारा से अच्छा कर देना, परिष्कृत कर देना। स्टिफ माने होता है एकदम दृढ़। चलो आगे बढ़ जाते हैं 43, ये आपको क्या बताना है, 43 में ऑपोजिट बताना है, तो इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, ऑपोजिट बताना है आपको। यहाँ पर लिखा है ट्रायम्फ, ट्रायम्फ का मतलब क्या होता है देखिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। ट्रायम्फ का मतलब होता है विजय। आपने चुनाव लड़ा, आप जीत गए, एकदम एकदम मस्त, चारों तरफ आपका नाम हो गया, वो ट्रायम्फ है। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा बताओ, डिफीट हो जाएगा, मतलब हार हो जाएगा। तो इसका उल्टा जो है वो ए वाला है, यानी कि ए वाला इज द राइट आंसर. तो ट्रायम्फ का मतलब क्या होता है, ट्रायम्फ है एकदम मतलब विजय, एकदम विक्ट्री। बाकी देखिएगा इसमें उल-, एक है विक्ट्री माने जीत होता है, सक्सेस माने सफलता होता है, सब, अ, सब, अ, सब्ज्यूगेशन का मतलब उखाड़ फेंकना। तो अब देखो 45 पर आते हैं रैंसिड। तो रैंसिड का मतलब अब रेन मतलब बारिश पड़ गई है, बारिश पड़ेगा तो कोई चीज़ रैंसिड फूड हो गया, मतलब बासी, एकदम सड़ा हुआ बदबूदार, रैंसिड बटर हो जाएगा। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा बताओ, इसका हो जाएगा एकदम फ्रेश हो जाएगा। अब एक और देखो, एक और दे-, देखो स्टील, स्टील का मतलब स्टील चपाती होता है ना, स्टील मतलब वही बासी से संबंधित है, किससे, बासी है, सड़ा हुआ है। एक है डिलीशियस मतलब स्वादिष्ट हो जाएगा। आगे बढ़ जाए, देखो रिवील, ये बहुत अच्छा है और कई बार रिपीट हुआ है, इसमें से आपको मुझे नहीं लगता कि आपको 15 में से कम आएगा। रिवील का मतलब होता है खुलासा करना है, पोल खोल देना, तो उल्टा हो जाएगा कंसील। तो रिवील का उल्टा क्या होता है बताओ, कंसील होता है। कंसील का मतलब होता है छिपा के रखना, ठीक है भैया। तो रिवील का उल्टा होता है कंसील। तो एक है इसमें एक्सकेवेट, एक्सकेवेट का मतलब वो होता है एग्जैक्ट, मतलब वो एक तरह से कहते हैं ना केव को खाली कर देना। एक होता है एब्सॉल्व, एब्सॉल्व का मतलब होता है बिना सजा दिए छोड़ देना। चलो आगे बढ़ जाते हैं और आगे आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस है। ये देखो फॉल फ्लैट का मतलब क्या होता है आपको बताना है। फॉल करना एकदम, इसका मतलब होता है एकदम चित्त हो जाना, एकदम फ्लैट हो जाना। तो इसका मतलब होता है to fail to produce intended effect, मतलब एक अच्छा खासा इफेक्ट ना छोड़ पाना, मतलब वही फॉल फ्लैट हो गया। तो इसलिए आपका जो डी वाला है वो राइट हो जाएगा। एक है कैरी वेट, कैरी वेट का मतलब क्या हो जाएगा, मतलब इसका मतलब होता है प्रभावपूर्ण, महत्वपूर्ण, मतलब बी इम्पोर्टेंट, राइट। अब आप जो है वजन लेके चल रहे हैं, जाहिर है कोई भी चीज़ वजन लेके अगर आप चल रहे हैं, एक तो आपसे वैसे ही वजन नहीं चलता है और फिर भी आप अगर लेके चल रहे हैं तो मतलब कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट होगा, तभी आप इस जो है परेशानी को झेल रहे हैं। पास अवे का मतलब क्या होता है, डाई यानी मृत्यु हो जाना, तो डाई हो जाएगा इसका आंसर।
एक है टर्न डाउन, ऊपर जा रहे थे नीचे हो गया, टर्न डाउन हो गया। टर्न डाउन का मतलब होता है रिजेक्ट होना, रद्द कर देना, अस्वीकार, मतलब रिजेक्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। एक है डाई हार्ड, कहते हैं ना डाई हार्ड फ्रेंड है, तो डाई हार्ड का मतलब होता है अनविलिंग टू चेंज, मतलब किसी के भी कहने पर वो चेंज ना हो, बिल्कुल भी उसमें कोई परिवर्तन ना हो। जैसे आपके सामने किसी ने, आपके दोस्त ने देखा हाँ आपने चोरी की है, अब उसमें अगर पिटाई लगेगी तो वो कभी भी ये नहीं बता सकता कि हाँ आपने ही चोरी की है। तो ये होता है die hard friend, die hard fans, तो ये हो जाएगा अनविलिंग टू चेंज, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये पूरा हो चुका है, ये इसका आंसर किए मैं टेलीग्राम ग्रुप पर अभी सेंड कर दूंगा। यहाँ पर देखिएगा आपको मैंने 22 दिए थे, 22 में से मैंने आपको 20 का score पूछा है, तो 20 में से कितना आपका score रहा ये आप बताइएगा। आपका score यदि 15 प्लस है, मतलब आप सच में आप बड़े अच्छे हैं, तैयारी आप कर रहे हैं। इसके बाद देखिएगा आज कौन सा डेट है, ज़रा मैं चेक कर लेता हूँ। आज शायद 16 जून है, ठीक है, तो 16 जून के बाद में रेगुलर वीडियोस आती रहेंगी, आप अच्छे से आप अपने मन से पढ़ाई करते रहेगा। ठीक है, ये टेस्ट में कितना score है आप ज़रूर बताइएगा, और आज का टेस्ट सीरीज़ कैसा लगा वो आप ज़रूर बताएंगे। Thank you.